Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, शिक्षा मनोविज्ञान टेस्ट सीरीज में आपका सब स्वागत है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये टेस्ट सीरीज है जो mptet, रीट, ctet के लिए बहुत मददगार साबित होगी। साथियों, विशेष टेस्ट सीरीज जो ये चालू की है, भाग दो आज आपके लिए लेकर आया हूँ। और मैंने सहकारिता का एक वीडियो अभी कुछ देर पहले ही डाला है, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बहुत ही अच्छी और नवीनतम जानकारी आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर ये जो प्रश्न है ये फैक्ट पर आधारित है, ये अप्लाइड क्वेश्चन है, दोनों तरह के मिक्स क्वेश्चन है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन लगने वाले हैं आपको, एग्जाम का फील यहीं पर होने वाला है कुछ समय में। तो बिल्कुल वीडियो को थोड़ी देर देखिएगा और फिर अच्छा नहीं लगे तो आप बंद कर सकते हो, लेकिन दो तीन मिनट तो ज़रूर देखना। मित्रों, अगर आपको इस टेस्ट सीरीज की पीडीएफ लेनी है तो हमारे टेलीग्राम जो चैनल है Study with pn lodha नाम से, उस पर जुड़ जाइए, बिल्कुल आपको पीडीएफ मिल जाएगी। साथियों, शुरू करते हैं इस टेस्ट सीरीज को। आपको बिल्कुल एग्जाम वाली फीलिंग यहाँ पर आने वाली है। प्रश्न नंबर एक देखेंगे साथियों। प्रश्न नंबर एक, अधिगम है, विकल्प का चयन करना है जो बेस्ट रहेगा। जो कुछ हम जानते हैं वह सब अधिगम किया हुआ है। व्यवहार, ज्ञान और कौशल पर तुलनात्मक स्थायी प्रभाव, प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन और मापन योग्य होता है और विशिष्ट आयु स्थिरता, विशिष्ट आयु स्तर तक सीमित। तो साथियों देखिए, अधिगम क्या है इनमें से। मैंने कहा था एग्जाम वाली फीलिंग ला दूंगा यहीं पर। तो साथियों यहाँ पर जो सही आंसर है वो रहेगा व्यवहार, ज्ञान और कौशल पर तुलनात्मक स्थायी प्रभाव ही अधिगम है। मतलब मनुष्य का जो व्यवहार है, मनुष्य का जो ज्ञान है, उसके अंदर जो जो कौशल है, उन पर तुलनात्मक रूप से जो स्थायी प्रभाव पड़ते हैं वो ही कहलाता है अधिगम। दूसरा विकल्प आपका यहाँ पर सही है। नेक्स्ट प्रश्न दो पे चलते हैं साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कोहलबर्ग के अनुसार एक बालक के नैतिक विकास के कौन से स्तर में वह नैतिक मूल्यों का आंतरिकरण प्रदर्शित नहीं करता है और बालक के नैतिक तर्क बाह्य पुरस्कार और दंड से नियंत्रित रहते हैं। तो मैं तो ये कहता हूँ, अगर प्रश्न समझ नहीं आए तो उसमें कुछ शब्दों को पकड़ो, कुछ ऐसे शब्द मिलेंगे आपको जो आपको आपका आंसर देने के लिए काफ़ी होते हैं। जिसे कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का जो सिद्धांत दिया था, अब भले प्रश्न तीन चार तीन तीन चार चार लाइन में लिखा हुआ है, लेकिन मैं तो क्या करता हूँ, फिर शब्द को पकड़ता हूँ वहां पर कि भाई यार इस शब्द से आंसर देना चाहिए। तो यहाँ लिखा रहा है कि उसका जो नैतिक तर्कना है वो बाह्य पुरस्कार और दंड से नियंत्रित रहते हैं। मतलब बालक बिल्कुल छोटा है, तीन स्टेज उन्होंने बताई है, पूर्व परंपरागत, परंपरागत और पश्चिम परंपरागत। चौथा विकल्प भी इन्होंने दे रखा है सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत, जो कि बिल्कुल गलत है, इसको आप बाहर निकाल सकते हो। अब ये तीन जो विकल्प है आपके सामने, देखिए बाह्य पुरस्कार और दंड से नियंत्रित है उसकी नैतिक तर्कना, तो मतलब ये रहता है पूर्व परंपरागत स्तर में बालक बिल्कुल छोटा है। प्रथम विकल्प आपका सही रहेगा। साथियों अगर किसी प्रश्न पर डाउट हो, ठीक है, तो कमेंट करके जाए। बिल्कुल पाँच टेस्ट होने के बाद में उसकी सॉल्यूशन क्लास लगाई जाएगी सभी प्रश्नों की, और शिक्षण विधियों के दस टेस्ट होने के बाद में जो हिंदी की शिक्षण विधियाँ चल रखी है उसकी सॉल्यूशन क्लास लगाई जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तीन देखेंगे साथियों, बहुत ही शानदार ये भी प्रश्न आपको मिलने वाला है। बालक की विवेचना, विवेचना मतलब तर्क, तार्किक नहीं है। बालक जो तर्क करता है वो कोई तार्किक नहीं होता है, और यह अंतर्ज्ञान जिसको अंतर्बोध भी कहा जाता है पर आधारित है, न कि व्यवस्थित तर्क पर। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की यह अवस्था कहलाती है। तो आपको दो तीन चीजें यहाँ देखनी पड़ेगी इस प्रश्न को समझने के लिए। देखिए अंतर्ज्ञान शब्द का प्रयोग पहले तो पियाजे ने कौन सी अवस्था में किया है आपको ये पता होना चाहिए। चार अवस्थाएं बताई है, संवेदी गामक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक और औपचारिक। तो साथियों अंतर्ज्ञान, अंतर्ज्ञान का मतलब क्या होता है? अंतर्ज्ञान या अंतर्बोध जिसको कहा जाता है, ये विशेषता होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में ही बालक की जो तर्कना है वो तार्किक नहीं होती है, बल्कि उसका जो अंतर्ज्ञान है उस पर आधारित होती है। वो कोई तर्क, जो उसकी तर्कना है वो बिल्कुल भी तार्किक नहीं होती, व्यवस्थित तरीके से वो तर्कना नहीं कर पाता है। जो उसका ज्ञान होता है उस पर ही वो तर्क देता है। तो ये विशेषता पाई जाती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। विकल्प दो मित्रों यहाँ पर सही रहेगा। प्रश्न चार आता है साथियों, अधिगमकर्ताओं की व्यक्तिगत विभिन्नताओं की पूर्ति के लिए निम्न में से कौन सा चरण वांछनीय नहीं है? तो जो अधिगमकर्ता मतलब जो सीखने वाले होते हैं उनकी व्यक्तिगत विभिन्नताओं, सभी की अलग-अलग जो अलग-अलग लोग हैं उनमें कुछ ना कुछ भिन्नता पाई जाती है, तो इसकी पूर्ति के लिए कौन सा चरण वांछनीय नहीं है, जो गलत लगता है आपको वो बताना है। व्यक्तियों की योग्यताओं का सही आकलन करना, व्यक्तिपरक अनुदेशन देना, सामाजिक आर्थिक स्तर की पहचान करना और विशिष्ट प्रतिभाओं की पहचान करना। तो साथियों यहाँ पर जो सही आंसर है वो रहेगा सामाजिक आर्थिक स्तर की पहचान करना। देखिए कौन सा चरण वांछनीय नहीं, इसमें आप यूँ देख सकते हो कि उनकी योग्यताओं का सही आकलन तो करना चाहिए, ये तो ठीक है। व्यक्तिपरक अनुदेशन सभी को अलग अलग व्यक्तिगत रूप से अनुदेशन भी देना चाहिए, उनकी प्रतिभाओं की पहचान भी करना चाहिए, लेकिन ये सामाजिक आर्थिक स्तर की पहचान करना, ये अधिगमकर्ताओं की जो व्यक्तिगत विभिन्नता की पूर्ति करना है तो उसके लिए ये चरण वांछनीय नहीं होता है। तीसरा विकल्प आपका सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट प्रश्न पाँच देखेंगे। निम्न में से कौन सा कथन अधिगम के विषय में गलत है? एक कथन गलत है, यहाँ पर तीन राइट है, तो जो गलत है उसको देखिए आप कौन सा गलत है। चिंतन में प्रतिमाएं और भाषा प्रयुक्त होती है। सॉरी, ये क्वेश्चन टाइपिंग में मिस्टेक है, ये अधिगम के विषय में नहीं, ये चिंतन के विषय में पूछ रहे हैं आपसे, है ना। चिंतन के विषय में निम्न में से कौन सा कथन चिंतन के विषय में गलत है? चिंतन के विषय में बताना है, ये क्वेश्चन में अधिगम टाइप हो गया है, लेकिन आपको बिल्कुल जो पीडीएफ मिलेगी उसमें चिंतन मिल जाएगा, तो जरूर देखिएगा। चिंतन शब्द याद रख के आंसर देना है। चिंतन में प्रतिमाएं और भाषा प्रयुक्त होती है, जो चिंतन के संबंध में गलत है वो बताना है आप। चिंतन एक प्रकार की सूचना प्रक्रमण या प्रक्रिया है। चिंतन संज्ञानात्मक प्रक्रिया का समुच्चय या सेट है और चिंतन और भाषा असंबंधित है। तो साथियों देखिए, यहाँ पर चिंतन के विषय में जो गलत कथन है, आपका जो प्रथम विकल्प है वो तो राइट है, चिंतन में प्रतिमा भी होती है और भाषा भी होती है। चिंतन में सूचना प्रक्रमण मतलब प्रक्रिया भी होती है। चिंतन एक जो संज्ञानात्मक प्रक्रिया है उनका सेट होता है, समुच्चय, लेकिन चिंतन और भाषा असंबंधित है, ये कथन क्या है, गलत है साथियों चिंतन के संबंध में। और आपको क्या देखना था, गलत ही देखना था, मतलब जो चौथा विकल्प है आपका यहाँ पर वो राइट रहेगा प्रश्न नंबर पाँच में। नेक्स्ट प्रश्न छह है साथियों, निम्न में से बुद्धि की कौन सी श्रेणी हार्वर्ड गार्डनर द्वारा उनके बहुबुद्धि सिद्धांत में नहीं सुझाई गई है? जो बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था हार्वर्ड गार्डनर ने, उनमें या चार विकल्प हैं, इनमें से एक नहीं बताया है तो उसका चयन कीजिए। गणितीय कौशल, संगीत कौशल, अंतर्वैयक्तिक कौशल और व्यवहारिक कौशल। तो आपको सही आंसर देना है, कौन सा सही आंसर रहेगा। साथियों इन्होंने संगीतज्ञ बुद्धि भी बताई है, गणितज्ञ बुद्धि भी बताई है, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि भी बताई है, लेकिन व्यवहारिक बुद्धि इन्होंने नहीं बताई है। इसलिए आपका जो चौथा विकल्प है वो सही रहेगा, क्योंकि नहीं सुझाई है ये आपसे पूछा है, तो चौथा विकल्प आपका सही है। नेक्स्ट प्रश्न सात पर चलते हैं मित्रों।
निम्न में से अधिगम की कौन सी परिस्थिति बाल केंद्रित शिक्षा पर आधारित नहीं है? तो जो परिस्थिति बाल केंद्रित शिक्षा पर आधारित नहीं है उसका चयन कीजिए। समस्या आधारित अन्वेषण या खोज, निर्देशित अन्वेषण और प्रदर्शन। तो साथियों जो बाल केंद्रित विधि नहीं है उसका आपको चयन करना है कि कौन सी इनमें बाल केंद्रित विधि नहीं है। तो साथियों यहाँ पर जो सही आंसर है, देखिए बुक में वैसे तो दो इसका आंसर दे रखा था, लेकिन मेरे हिसाब से वो गलत है। इसका सही आंसर है प्रदर्शन। अन्वेषण मतलब खोज, खोज कौन करेगा? बालक करेगा, बालक क्रिया करेगा तो फिर वो बाल केंद्रित होगी। प्रदर्शन कौन करता है? शिक्षक करता है, छात्र देखते हैं तो वो शिक्षक केंद्रित होगी। इसलिए आपका चौथा विकल्प मेरे अनुसार राइट है। आप कमेंट करके जाए कि इसमें दूसरा विकल्प सही होगा या चौथा विकल्प सही होगा। साथियों आशा है आप इस प्रश्न के संबंध में जरूर कमेंट करोगे और बताओगे कि आपका क्या विचार है, ताकि उस आधार पर सॉल्यूशन क्लास में इसको शामिल करें या नहीं करें। एक आपसे जुड़ा हुआ, इसलिए आपसे जो विचार है उसको मैं आमंत्रित करता रहता हूं। चौथा विकल्प यहाँ पर सही है साथियों प्रश्न नंबर सात में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर आठ आता है, निम्न में से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है। सही आंसर होना चाहिए सभी का इस प्रश्न का। दुश्चिंता, उपलब्धि की आवश्यकता, आकांक्षा स्तर और प्रशंसा। तो जो आंतरिक अभिप्रेरणा नहीं है उसका चयन करना है। आंतरिक अभिप्रेरणा का मतलब क्या होता है? जो अपने अंदर से उत्पन्न होती है साथियों। प्रशंसा कौन करता है? कोई दूसरा करता है प्रशंसा, तो फिर ये बाह्य अभिप्रेरणा है, ये आंतरिक अभिप्रेरणा नहीं होती है। जबकि दुश्चिंता अपने मन में उत्पन्न होती है, उपलब्धि की आवश्यकता अपने अंदर उत्पन्न होती है, आकांक्षा अपने खुद की होती है, लेकिन प्रशंसा कोई और कर जाता है। तो चौथा विकल्प सही है आपका। अगर आपके ये प्रश्न गलत है तो फिर वो बुरा लगने वाली बात है फिर ये। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ आता है, मन के फ्रेम, जिसको ढांचा भी कहा जाता है, सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? Howard Gardner, Alfred Binet, Thorndike और गिलफोर्ड। तो साथियों मन के फ्रेम या ढांचा सिद्धांत के प्रवर्तक है हार्वर्ड गार्डनर, जिसको बहुबुद्धि सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, बहुबुद्धि सिद्धांत के नाम से जिसे जाना जाता है। लेकिन इसका एक अन्य नाम है बहुत ही महत्वपूर्ण, मन का ढांचा, मन के फ्रेम। तो आपका प्रथम विकल्प ही सही है साथियों प्रश्न नंबर नौ में भी। प्रश्न नंबर दस आता है मित्रों, देखिए, इसमें आपको दो दो विकल्प सही लगेंगे या हो सकता है तीन तीन विकल्प सही लगे, लेकिन एक विकल्प बेस्ट विकल्प का चयन करना है। सतत और व्यापक मूल्यांकन के विषय में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? यह विद्यालय आधारित मूल्यांकन है, इसमें विद्यार्थियों के सभी पक्ष सम्मिलित नहीं है, इसमें निदानात्मक मूल्यांकन सम्मिलित नहीं है, इसके लिए औपचारिक व अनौपचारिक दोनों प्रविधियां प्रयोग में की जाती है। तो साथियों देखिए, जो सीसीई के बारे में असत्य है या गलत है उसका चयन करना है। अब आपको दूसरा विकल्प भी सही लग रहा होगा और तीसरा विकल्प भी सही लग रहा होगा, और पहला और चौथा विकल्प तो बिल्कुल गलत है, लेकिन दूसरा और तीसरा जो विकल्प है मित्रों वो दोनों आपको सही लग रहे होंगे। तो देखिए, जो सीसीई है इसमें सभी पक्ष सम्मिलित होते हैं और इसमें निदानात्मक मूल्यांकन भी सम्मिलित होता है। तो यहां पर आपका दूसरा विकल्प भी सही है, तीसरा विकल्प भी सही है, लेकिन आपकी फर्स्ट चॉइस होना चाहिए तीसरा विकल्प, किसमें निदानात्मक मूल्यांकन सम्मिलित नहीं है, क्योंकि निदानात्मक मूल्यांकन एक प्रकार है सीसीई का, इसलिए आपकी फर्स्ट चॉइस रहेगी थर्ड विकल्प। सेकंड चॉइस रह सकती है सेकंड विकल्प, लेकिन फर्स्ट चॉइस तो थर्ड विकल्प ही रहेगी। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह आता है, अधिगम निर्योग्यता, जिसको अधिगम अयोग्यता भी बोला जाता है, उपयुक्त रूप से परिभाषित की जा सकती है। क्या है अधिगम निर्योग्यता, ये आप बताइए। यह बाह्य है, बाह्य बाहर, और शैक्षिक व सांस्कृतिक वंचना से होती है, कि जिसको शैक्षिक और सांस्कृतिक रूप से जो बालक वंचित रह जाता है वही अधिगम नियोग्य हो जाता है। यह आंतरिक है और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र की दुष्क्रिया से होती है। यह बाह्य है और सांवेगिक विक्षोभ या बाधा से होती है, और यह आंतरिक है और मानसिक मंदता से होती है। तो साथियों देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट, मैंने पहले कहा था एग्जाम वाली फीलिंग करवाऊंगा, बिल्कुल आज मैं लग रहा है बिल्कुल कमेंट करके जाए, अगर नहीं लग रहा है तो और भी आपको लगता है कि यार ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है तो कमेंट कर दे आप। मित्रों इसका राइट आंसर है दूसरा विकल्प, जो अधिगम निर्योग्यता है वो आंतरिक होती है और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में जो दुष्क्रिया होती है उसके कारण अधिगम निर्योग्यता उपयुक्त उत्पन्न होती है। दूसरा ही विकल्प सही रहेगा, तीसरा गलत है, चौथा गलत है, पहला गलत है। लिख लीजिए इस चीज को अगर आपको पता नहीं है तो। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह पे चलते हैं। यहां पर भी आपको हो सकता है दो विकल्प सही लगे, लेकिन एक बेस्ट का चयन करना है। विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सार्थक तथ्य है, जो सबसे बेस्ट तथ्य आपको लगता है कि विकास ये है, उसका चयन कीजिए। यह पूर्वानुमान प्रारूप के अनुसार नहीं होता है, यह आनुवांशिकी और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। सभी व्यक्ति समान दर से विकास करते हैं और विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होता है। तो साथियों देखिए, यहाँ हो सकता है आपको चौथा विकल्प सही लग रहा हो, दूसरा सही लग रहा हो, तीसरा तो नहीं लग रहा होगा, पहला भी नहीं लग रहा होगा, लेकिन हो सकता है दूसरा और चौथा दोनों सही लग रहे हो। लेकिन मित्रों मैं आपसे कहना चाहूँगा कि विकास आनुवांशिकी और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम होता है। ये सबसे बेस्ट विकल्प है इन चार विकल्पों में से, इसलिए आपका जो दूसरा विकल्प है यहाँ पर वो सही रहेगा प्रश्न नंबर बारह में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेरह, अच्छी तरह से देखिए मित्रों प्रश्न नंबर तेरह को। अधिगम के सामाजिक निर्मितवादी उपागम की विशेषता है। जो सामाजिक निर्मितवाद उपागम है उसकी विशेषता बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। अधिगम के लिए बालक के संज्ञान पर यह बल देता है, अधिगम के लिए सूचना प्रक्रम पर बल देता है ये, या अधिगम के लिए दूसरों के सहयोग पर बल देता है, या अधिगम के लिए अनुभवों पर बल देता है। तो सीधी सी चीज है इस क्वेश्चन में, तो अगर आप सामाजिक निर्मितवादी उपागम के बारे में जानते हो तो आंसर दे पाओगे, नहीं जानते हो तो आंसर नहीं दे पाओगे। और साथियों इसका जो सही आंसर है वो रहेगा अधिगम के लिए दूसरों से सहयोग पर बल देता है। जो सामाजिक निर्मितवादी उपागम है इसकी ये विशेषता है कि ये दूसरों से सहयोग पर बल देना इसकी प्रमुख विशेषता है मित्रों। प्रश्न नंबर तेरह में तीसरा विकल्प। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चौदह। मित्रों ये प्रश्न भी आपको हो सकता है उलझा हुआ प्रश्न लगे और इसका आंसर आप गलत बताओ, इसलिए सोच समझ कर बताना। समावेशन का तात्पर्य है एक विशेष आवश्यकता वाले बालक को नियमित या जो सामान्य कक्षा होती है उसमें शिक्षित करना, कुछ समय के लिए शिक्षित करना, अधिकांश समय के लिए शिक्षित करना, पूरे समय के लिए शिक्षित करना और विद्यालय के सामाजिक गतिविधियों के दौरान। तो साथियों समावेशन कक्षा का मतलब क्या है? जैसे कोई बालक है जो पिछड़ा बालक है या मंदबुद्धि बालक है या प्रतिभाशाली बालक है, सर्जनशील बालक है, और एक होते हैं सामान्य बालक जो एवरेज ज़्यादातर यही संख्या भी इनकी होती है। तो सभी बच्चों को एक साथ जब पढ़ाया जाता है उसको समावेशन कहा जाता है। और उस कक्षा में विशेष आवश्यकता वाले जो बालक होते हैं उनको नियमित रूप से कक्षा में शिक्षित करना चाहिए अधिकांश समय के लिए। अधिकांश समय के लिए उनको कक्षा में शिक्षित करना चाहिए। यूँ नहीं कि भाई हम सदैव आप वहीं पर बिठा के रखो, उनके लिए कुछ अलग करने की ज़रूरत नहीं है, तो फिर वो पूरे समय के लिए फिर गलत हो जाएगा। और विद्यालय के सामाजिक गतिविधियाँ थोड़ी होती है, विद्यालय में तो अन्य गतिविधियाँ भी होती है। सामाजिक गतिविधियों में तो उसके कई खेल कूद वगैरह कई सारी चीज़ें आ जाती है, लेकिन पढ़ाई संबंधी चीज़ें भी होती है, इसलिए सिर्फ सामाजिक गतिविधियों के दौरान ही क्यों उसको सम्मिलित करें। इसलिए आपका न तो चौथा सही है, न तीसरा सही है, न प्रथम सही है, दूसरा सही है। अधिकांश समय के लिए उनको जो समावेशन की कक्षा है उसमें सम्मिलित किया जाना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न नंबर पंद्रह, चोमस्की के अनुसार, नोम चोमस्की का सभी ने नाम सुना होगा, जिन्होंने भाषा विकास का सिद्धांत दिया था। भाषा अर्जित करने की एक अंतर्जात क्षमता जो मानव को जैविक वंशगति के फलस्वरूप प्राप्त हमारी अद्वितीय क्षमता है को कहते हैं। भाषा अनुकूलन श्रेणी, भाषा अर्जन साधन, भाषा स्वीकार्य इच्छा और भाषा अर्जन क्षेत्र। तो साथियों यहाँ पर भी हो सकता है आप उलझ गए हो, क्योंकि उलझाने वाले ही प्रश्न हैं। एग्जाम में जब ऐसे प्रश्न आते हैं फिर आप कहते हो कि यार प्रश्न कहाँ से आए थे, मुझे तो बहुत हार्ड पेपर लगा। ये दस दस सही, आठ आठ सही, पचपन सही होते हैं ना तीस में से, ऐसे होते हैं ये। तो इसका राइट आंसर है साथियों भाषा अर्जन साधन, दूसरा विकल्प सही है। भाषा अर्जन साधन इन्होंने नाम दिया है इस चीज का कि भाषा अर्जित करने की एक अंतर्जात क्षमता जो मानक मानव को जैविक वंशगति के फलस्वरूप, मतलब उसके वंशानुक्रम के फलस्वरूप प्राप्त होती है, जिसको भाषा अर्जन साधन इन्होंने नाम दिया है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सोलह, ये प्रश्न आपका गलत नहीं होना चाहिए। गेने द्वारा प्रस्तावित अधिगम का पदानुक्रमिक उच्चतम स्तर है। आर एम गेने ने जो सीखने के प्रकार बताए हैं उसमें उच्चतम स्तर पर सीखने का कौन सा प्रकार है? समस्या समाधान, सिद्धांत अधिगम, संप्रत्य अधिगम और कौशल अधिगम। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा? साथियों आर एम गेने ने सीखने के आठ प्रकार दिए हैं, जिसमें सबसे अंत में और सबसे उच्चतम प्रकार दिया है समस्या समाधान अधिगम। ये सबसे उच्चतम प्रकार इन्होंने बताया है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग भी इसको कहा जाता है, जिसको मैंने जब पढ़ाया था तो S S C V M C R P इससे कुछ बताया था, सिग्नल लर्निंग बताया था ना, संकेत अधिगम। तो कुछ चीज़ें होती है जिनको याद रखना पड़ता है। प्रथम विकल्प आपका सही है यहाँ पर। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्रह, निम्न में से कौन सी विशेषता वंचित बालकों की नहीं है? वंचित बालक पढ़ा होगा आप सभी ने इस चीज को, तो जो इनकी विशेषता नहीं है वो बताइए। जीवन की आधारभूत आवश्यकताओं की अपर्याप्तता को झेलना पड़ता है इनको। आधारभूत और सार्वभौमिक अधिकार प्रदान करना, भावी मनोशैक्षिक समस्याओं का संकट और उसकी स्वाभाविक दर से विकास के अवसरों से वंचित रखना। तो साथियों, जो यहाँ पर जो वंचित बालक हैं उनकी कौन सी विशेषता नहीं है? ये कराना शब्द तो गलत है। साथियों, यहाँ पर आधारभूत और सार्वभौमिक अधिकार प्रदान करना, देखिए ये वंचित बालकों की विशेषता नहीं है कि जिनको आधारभूत और सार्वभौमिक अधिकार है वो प्राप्त नहीं होते हैं, ये तो सभी को प्राप्त होते हैं, चाहे वो वंचित हो, चाहे वो अच्छा हो, चाहे वो सामान्य हो। तो साथियों, दूसरा विकल्प आपका सही रहेगा। बाकी उन्हें मनोशैक्षिक समस्याओं का संकट उनके आता है, उनकी जो स्वाभाविक दर है विकास की, उतने अवसर उनको नहीं मिल पाते हैं, उनकी जो जीवन की आधारभूत आवश्यकताएं हैं उनकी अपर्याप्तताओं को उसे झेलना पड़ता है, इसलिए दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 18। अब ये प्रश्न भी गलत नहीं होना चाहिए, प्रश्न को समझा करो और फिर आंसर दिया करो। एक बालक जो किसी एक विशेषता में उच्च होता है और निम्न होता है, कोई सी भी विशेषता हो सकती है जिसमें वो कहीं किसी में तो ज़्यादा जानता है या किसी में कम जानता है, वो बाद के वर्षों में भी इसी तरह के रहता है, मतलब जीवन में भी ऐसा ही रहेगा। अगर अभी कम जानता है तो जीवन में हमेशा ही कम जानेगा, अभी ज़्यादा जानता है तो जीवन में हमेशा ज़्यादा जानेगा। यह कथन निम्न के निम्न महत्व को बल देता है: आनुवांशिकी, वातावरण, आनुवांशिकी और वातावरण और परिपक्वता। तो साथियों देखिए इसका कौन सा विकल्प सही है बताइए। इसका सही आंसर है प्रथम विकल्प अनुवांशिकी, क्योंकि ये उच्च और निम्न है, ये बाद के वर्षों में भी इसी तरह का रहते हैं, मतलब उसको में बदलाव नहीं किया जा सकता, वो बदलेगा नहीं। और बदलता कौन नहीं, जो अनुवांशिकी के परिणाम स्वरूप स्थायी रहता है, क्योंकि वातावरण वाली चीजें तो बदल जाती है। इसलिए आपका दूसरा, तीसरा, चौथा विकल्प गलत है, ओनली प्रथम विकल्प ही सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 19 आता है मित्रों, संवेग की प्रकृति निम्न में से कौन से कथन से सही रूप में प्रकट होती है? तो संवेग की प्रकृति आपको यहाँ पर बताना है। कुछ एक संवेगों का व्यवहारात्मक पक्ष होता है, संवेग जीव की स्थायी अवस्था है, संवेगात्मक प्रकटीकरण को अधिगम द्वारा परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, और प्रत्येक संवेग के साथ एक भावना निहित होती है। तो जो संवेग के संबंध में सही कथन है आप तो वो बता दो। साथियों इसका सही आंसर है चौथा विकल्प, प्रत्येक संवेग के साथ एक भावना, भावना मतलब मूल प्रवृत्ति। जैसे जो विलियम मैकडूगल है इन्होंने चौदह प्रकार के संवेग बताए हैं और चौदह प्रकार की मूल प्रवृत्ति भी बताई है। प्रत्येक संवेग के साथ एक मूल प्रवृत्ति का संबंध इन्होंने बताया है, तो प्रत्येक संवेग के साथ एक भावना निहित होती है, ये वाला विकल्प ही सही रहेगा। बाकी तीन विकल्प गलत क्यों हैं कि कुछ एक संवेगों का ही व्यवहारात्मक पक्ष होता है, बिल्कुल गलत है, सभी का व्यवहारात्मक पक्ष होता है। संवेग जीव की स्थायी अवस्था है, बिल्कुल गलत, स्थायी अवस्था मतलब हमेशा ही संवेग तो नहीं रहते हैं।
शांत अवस्था भी तो होती है व्यक्ति की। संवेगात्मक प्रकटीकरण की अधिक को अधिगम द्वारा परिवर्तित नहीं कर सकते, कर सकते बिल्कुल। जैसे किसी को डरा दिया जाए तो अपने आप वो जब सीखेगा उस चीज़ को देखकर अपने आप उसका प्रकटीकरण हो जाएगा, उसको परिवर्तन आप कर सकते हो। तीसरा विकल्प सही है, सॉरी तीसरा विकल्प गलत है और चौथा विकल्प यहाँ सही है। बाई मिस्टेक है साथियों, इसके लिए मुझे खेद है। खैर आंसर चौथा मैंने पहले ही बता दिया था। मित्रों आज का अंतिम प्रश्न नंबर 20 देखेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा बन गया है तो 30 प्रश्न नहीं करे मैंने, मुझे पता था क्योंकि इसको समझाने में टाइम ज़्यादा लगेगा। तो बीसवां प्रश्न देखने से पहले हमारे आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए साथियों। पीडीएफ भी बिल्कुल निःशुल्क मिल रही है आपको, तो एक वीडियो को छोटा सा लाइक भी कर दिया करो। आज का अंतिम प्रश्न नंबर 20, बीसवां प्रश्न है, समस्या समाधान में निम्न में से कौन सा पद सम्मिलित नहीं है? आंकड़ों का एकत्रीकरण करना, परिकल्पनाओं का निर्माण करना, सत्यापन और सामान्यीकरण करना और उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करना। तो जो समस्या समाधान में सम्मिलित नहीं है जो पद, वो है उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करना। ये समस्या समाधान में सम्मिलित नहीं है। चौथा विकल्प सही है। कमेंट करके जाए कैसा लगा टेस्ट, जरूर कमेंट करके जाए साथियों। बहुत ही मेहनत के साथ प्रश्न बनाए हैं। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई सूचना आएगी तो आपको प्रदान कर दी जाएगी।